काफी दिनों से भगौड़े amritpal singh के मामले में आज भी सबकी जुबान पर एक ही सवाल है कि कब पकड़ा जाएगा amritpal. amritpal singh की पुलिस को सत्ताईस दिनों से तलाश जारी है। हालांकि अब पपलप्रीत सिंह की गिरफ्तारी के बाद से ही पुलिस को एक नई उम्मीद नजर आ रही है, क्योंकि अठारह मार्च की फरारी के बाद से ही पपलप्रीत सिंह ही एक ऐसा इंसान था जो amritpal के छिपने और भागने में मदद कर रहा था। पंजाब पुलिस के सूत्रों के मुताबिक उन्हें पुख्ता जानकारी मिली है कि बैसाखी के मौके पर amritpal किसी बड़े धार्मिक स्थल पर मौजूद भीड़ का फायदा उठाकर खुद को अपनी कौम का सच्चा आदर्श दिखाने की कोशिश करते हुए सरेंडर कर सकता है। खबरों के मुताबिक अमृतपाल सिंह श्री हरमंदिर साहिब, श्री दमदमा साहिब या श्री अनंतपुर साहिब में सरेंडर करने की आशंका बन रही है। amritpal को भी पता है कि आज नहीं तो कल उसे पंजाब पुलिस गिरफ्तार कर ही लेगी, लेकिन सामान्य गिरफ्तारी की बजाय वो एक धार्मिक ड्रामा क्रिएट करके सरेंडर करने का पूरा नाटक रचते हुए खुद को कौम का हीरो दिखाने की कोशिश कर सकता है। लेकिन पवित्र धार्मिक स्थलों में amritpal के पहुंचने या सरेंडर करने से पहले ही पंजाब पुलिस उसे गिरफ्तार करना चाहती है। बैसाखी के मौके पर कोई अप्रिय घटना न हो जाए, इसलिए इन तीनों तख्तों पर सुरक्षा को बढ़ा दिया गया है। रात के वक्त इन धार्मिक स्थलों की ओर जा रहे वाहनों की खास तौर पर चेकिंग की जा रही है। बरनाला लुधियाना हाईवे पर इंटर डिस्ट्रिक्ट नाके पर चेकिंग अभियान की अगुवाई कर रहे लुधियाना रूरल के एस पी पी एस संधू ने सीधे तौर पर amritpal का नाम लेते हुए कहा कि खास तौर पर बैसाखी के मौके पर पंजाब की कानून व्यवस्था और अमन सौहार्द बिगाड़ने वाली ताकतों पर खास नजर रखी जा रही है। वहीं आनंदपुर साहिब की ओर जाने वाले रास्तों पर भी खास चेकिंग की जा रही है। समराला से आनंदपुर साहिब की तरफ जाने वाले रास्ते पर समराला पुलिस स्टेशन का पूरा स्टाफ देर रात भी पूरी तरह से मुस्तैद दिखाई दिया और वहां भी हर वाहन की बारीकी से चेकिंग की जा रही है। समराला थाने के एस एच ओ भिंदर सिंह खुद इस पूरे चेकिंग अभियान की अगुवाई कर रहे थे और उन्होंने सीधे तौर पर कहा कि amritpal की पहचान को लेकर अफसरों के द्वारा उन्हें खास तरह के इनपुट भेजे गए हैं और उसी आधार पर चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है।
के एस एच ओ भिंदर सिंह खुद लीड कर रहे हैं पूरे ऑपरेशन को और चेकिंग कर रहे हैं। तमाम गाड़ियां आप देखिए जो आनंदपुर साहिब की तरफ जा रही हैं उनको रोका जा रहा है, उनकी चेकिंग की जा रही है। एस एच ओ साहब, क्या कोई खास बात है जिसको लेकर इतनी सख्त चेकिंग है? क्या ये amritpal की तलाश है?
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल।
तो आप लोगों को तस्वीरें दी हैं ऊपर से कि amritpal को ढूंढा जाए, आनंदपुर साहिब की ओर ना जा पाए।
ਬਿਲਕੁਲ ਸਰ, ਅਫਸਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਜੋ ਹਦਾਇਤਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਮੁਤਾਬਕ ਨਾਕੇ ਲਾਏ ਗਏ ਨੇ, ਚੈਕਿੰਗ ਚੱਲ ਰਹੀ ਆ।
तो ये रोड जहां आप चेकिंग कर रहे हैं आगे कहाँ आनंदपुर साहिब की तरफ जाता है?
हाँ, आनंदपुर साहिब की तरफ जाता है। हाँ जी।
तो amritpal को लेकर कोई खास आपके पास है जानकारी?
हाँ जी हाँ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈ ਜਾਣਕਾਰੀ, ਜੇਕਰ ਸਾਨੂੰ ਕਿਤੇ ਮਿਲਦਾ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਫੜਾਂਗੇ।
पंजाब पुलिस की तरफ से amritpal के पोस्टर बटाला के बाद अब अमृतसर रेलवे स्टेशन पर भी लगा दिए गए हैं। इन पर सूचना देने वालों को उचित इनाम देने की बात कही गई है। इतना ही नहीं, पुलिस ने दो phone numbers nine eight seven two five seven five one five six और eight two double eight zero seven five six three seven जारी किए हैं। इन पर सूचना देने वाले का नाम गुप्त रखने का आश्वासन भी दिया गया है। इसी सबके चलते कई बड़े धार्मिक विशेषज्ञ इस मुद्दे को लेकर आगे आ रहे हैं। amritpal की चौदह अप्रैल को सरबत खालसा बुलाने की मांग को श्री अकाल तख्त साहिब के जत्थेदार ज्ञानी हरप्रीत सिंह की तरफ से रद्द करने के बाद सांसद सिमरनजीत सिंह मान ने पंथक कॉन्फ्रेंस का न्यौता दिया है। सांसद मान शुरू से ही amritpal singh के समर्थन में रहे हैं। चौदह अप्रैल को सांसद मान तलवंडी साबो श्री दमदमा साहिब में अपनी स्टेज सजाएंगे। कयास लगाए जा रहे हैं कि amritpal इसी स्टेज का प्रयोग भी सरेंडर करने के लिए कर सकता है। मिली जानकारी के मुताबिक पपलप्रीत सिंह भी अपने गांव आकर सरेंडर करना चाहता था, लेकिन उसे कथुनंगल में गिरफ्तार कर लिया गया। इसी तरह सत्ताईस दिनों से फरार amritpal singh को भी पुलिस सरेंडर करने से पहले गिरफ्तार करके अपनी साख बचाना चाहती है। इसके लिए पंजाब के तीनों तख्तों पर पुलिस ने सुरक्षा प्रबंध कड़े कर दिए हैं। amritpal singh को गिरफ्तार करने के लिए ह्यू एंड क्राई नोटिस जारी करके पुलिस पहले ही लोगों को मदद के लिए कह चुकी है।
दमदमा साहिब आने वाले जो तमाम रास्ते हैं, गली कूचे हैं, हाईवे है, वहां पर भी पुलिस की पेट्रोलिंग बढ़ा दी गई है। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि ये वो गेट है जहां से होकर के अंदर दमदमा साहिब में जाया जाता है, तो यहां पर पुलिस की जो मुस्तैदी है वो काफ़ी ज़्यादा, और इसीलिए जो भी शख्स यहां से जा रहा है उस पर पैनी नज़र पंजाब पुलिस के जवान इस वक्त रखे हुए हैं। लगातार जो आला अधिकारी हैं, डी I ji, S S P, वो लोग भी यहाँ पर आकर के मौका मुआयना कर रहे हैं। फिलहाल amritpal किसी भी कीमत पर सरेंडर ना करने पाए, उसको पंजाब पुलिस गिरफ्तार करे, इसको लेकर के पूरे पंजाब में हाई अलर्ट। और खासतौर से अगर तलवंडी साबो के दमदमा साहिब।